हमारी फॉज को क्यों नहीं एर फॉर्स को एक बार मौका तो देखे ठीक है उनके पास भी बराबर के बंदूके हैं तो टैंक्स काहे कि लिए रखे गए दिवाली में उडाएंगे क्या कि दिवाली में मिसाइलन जलाने के लिए काहे कि लिए रखी गई है सहब पाकिस्तान औ कि लिए तो जिम्मेदार कौन है मतलब जिम्मेदार कोई नहीं लेगा है ऐसा है क्या यह बहुत बड़ा मैच है और मेरा भारस सरकार से निवेदन है अग्र है कि अगर यह समस्य बढ़ती जा रहे हैं अगर जंगल की बात है तो अभी कोई फल भी नहीं लगे है जंगल के जंगल को उड़ाना फिर बंता है अगे निर्णय आपके उपर है घुश के जब तक साला नहीं मारेंगे ना तब तक ऐसे ही बच्चे माओं के मरते रहेंगे घरों के चिराग बुचते रहेंगे बात यहां 22 माओं के बच्चों की नहीं है बात यहां ऐसी है हजारों ऐसे शहीद हुए है कि उनकी आत्माओं को इतना भी एक बार डिजर्व नहीं करती है कि एक बार तंडव एक बार महाकाल का प्रचंड नाच होना जरूरी है यार वरना ऐसा है जो आज जंगलों में है ना कल तुमारे घरों में पुसंगे और मैं हमेशा कहता हूं आतंगवाद जो बाहर का है उससे बड़ा खत्रा देश के अंदर के आतंगवाद से और अगर इससे भी कुछ खतरनाक है ना तो मानूम है कौन है जो लोग चुब बैठे हैं जब जब तुम चुप रहोगे ना तुम पर ऐसी ताक्ते राज करेंगी क्योंकि ध्यान रखना बुरे लोग अच्छे साले जो बैठे हैं कियो तुम खटु और सब अगर आज बी तुम अपनी आवाज ने उठते हो बाइल है कमजदिक तो कर सकते लुख सवाल तो खथा सकते हो लेकिं तुम जो इन माउ को के बारे में कभी सो च्पर देखना बे उस बेहन के बारे में उस बेटी के बच्चों के बारे में जिनका बाप वहां गर्मी में जंगलों में लड़ते हुए तुम्हारे लिए शही दिवा उसको फर्क पड़ता है उस तिरंगे के लिए उसे इस वतन के हर इंसान से फर्क पड़ता है